आज का विषय है सप्तक। क्रमानुसार सात शुद्ध स्वरों के समूह को सप्तक कहते हैं। हम पीछे बता चुके हैं कि सातों स्वरों के नाम क्रमशः सा, रे, ग, म, प, ध और नी है। इसमें प्रत्येक स्वर की आंदोलन संख्या अपने पिछले स्वर से अधिक होती है। दूसरे शब्दों में सा से जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं, स्वरों की आंदोलन संख्या बढ़ती जाती है। रे की आंदोलन संख्या सा से, ग की रे से व म की ग से अधिक होती है। इसी प्रकार प, ध और नी की आंदोलन अपने पिछले स्वरों से ज़्यादा होती है। पंचम स्वर की आंदोलन संख्या सा से डेढ़ गुनी अर्थात तीन बटा दो गुनी होती है। उदाहरण के लिए अगर सा की आंदोलन संख्या 240 है तो प की आंदोलन संख्या 240 की तीन बटा दो गुनी 360 होगी। प्रत्येक सप्तक में सा के बाद रे, ग, म, प, ध, नी स्वर होते हैं। नी के बाद पुनः तार सप्तक का सा आता है और इसी स्वर से दूसरा सप्तक शुरू होता है। यह सा अथवा तार सा पिछली सा से दुगुनी ऊंचाई पर रहता है और इसकी आंदोलन संख्या भी अपने पिछले सा से दुगुनी होती है। उदाहरण के लिए अगर मध्य सा की आंदोलन संख्या 240 है तो तार सा की आंदोलन संख्या 240 की दुगुनी 480 होगी। इसलिए सा, प और तार सप्तक का सा को एक साथ बजाने से उत्पन्न ध्वनि कानों को अच्छी लगती है। सा से नी तक एक सप्तक होता है। नी के बाद दूसरा सा अर्थात तार सा आता है और इसी स्थान से दूसरा सप्तक भी शुरू होता है। दूसरा सप्तक भी नी तक रहता है और पुनः नी के बाद अति तार सा आता है, जहाँ से तीसरा सप्तक प्रारंभ होता है।
इसी प्रकार बहुत से सप्तक हो सकते हैं, किंतु क्रियात्मक संगीत में अधिक से अधिक तीन सप्तक प्रयोग में लाए जाते हैं। प्रत्येक सप्तक में सात शुद्ध और पाँच विकृत स्वर होते हैं। गायन वादन में तीन सप्तक से अधिक स्वरों की आवश्यकता नहीं होती। अधिकांश व्यक्तियों का कंठ तीन सप्तक से भी कम होता है। धन्यवाद।